अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी स्किन पर ऐसा ग्लो हो तो आज की वीडियो को आपने फुल वॉच करना है। आज की वीडियो में मैं सिखाने वाली हूँ आपको तीन स्टेप में राइस फेशियल। सबसे पहले हम बनाएंगे स्क्रब, इसके बाद हम बनाएंगे फेस टोनर जिसे हम राइस वाटर से ही प्रिपेयर करेंगे, जिससे हमारी जो स्किन है वो बहुत ही शाइनी हो जाएगी, हमारी स्किन पे जो है वो एक अलग सी चमक आ जाएगी, वो बहुत ही ब्राइट हो जाएगी। इस टोनर को हम दो से तीन बार अपने चेहरे पर अप्लाई करेंगे। इसी के साथ हम बनाएंगे एक Rice cream जो कि हमारी फ्लॉलेस स्किन का बहुत बड़ा राज है। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो राइस ग्लो फेशियल का हमारा पहला स्टेप क्या है कि आपने ले लेने हैं कोई से भी चावल और उसको भिगो देना है पानी में। इस तरीके से आपने पानी में भिगो के इसको दो से तीन घंटे के लिए पहले छोड़ देना है। दो से तीन घंटे जब गुजर जाएं तो हमें चाहिए होगा ये क्लाउडी वाटर जो कि है हमारे पास राइस वाटर। तो आपने इसका यूज़ करना है अपने तीनों फेशियल स्टेप में। तो पहला स्टेप क्या है, आपने ले लेना है जी एक बाउल में चावल का आटा। चावल का आटा आप लेंगे, यहाँ से आप लेंगे थोड़ा सा राइस वाटर, आपने इसमें कर देना है ऐड। इस तरीके से सबसे पहले आपने रेडी कर लेना है एक स्क्रब जिसे हम अपने फेस पर अप्लाई करेंगे और अपने हैंड्स पर अप्लाई करेंगे। इस तरीके से आपने पहले तो एक स्क्रब रेडी करना है और इसको अप्लाई करके दस से पंद्रह मिनट के लिए खुश्क होने के लिए छोड़ देना है। इस तरीके से आपने लेना है और अपने हाथों पर और अपने फेस पर अप्लाई कर देना है और दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको इस तरीके से अप्लाई करके छोड़ देना है। दस से पंद्रह मिनट गुजर जाए, इसके बाद आपने यूज़ करना है राइस टोनर। राइस टोनर हमारे लिए क्या है, ये जो हमारा चावल का पानी है यही हमारा राइस टोनर है। आपने इसको किसी भी स्प्रे बॉटल में डाल लेना है और इसको अपने हाथों पर अप्लाई कर देना है। ये एक नेचुरल टोनर है जो हमारी स्किन को इंस्टेंट ब्राइट करता है। आप ऑन the screen देख सकते हैं कि इस टोनर की कितनी शाइनिंग है, इस चावल के पानी की कितनी ताकत है जो कि हमारी स्किन को इंस्टेंट ब्राइट करती है और हमें कोरियन स्किन देती है। तो आपने इस टोनर को दिन में तीन से चार बार ज़रूर अप्लाई करना है अपने फेस पे। जस्ट खाली आपने स्प्रे करना है और छोड़ देना है खुश्क होने के लिए। इस तरीके से आपने अप्लाई करना है। अब हमारा जो तीसरा मेन स्टेप है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जो तीसरा स्टेप है हमारी होम रेमेडी का वो बहुत ही अमेजिंग है। ये देखें, पहले दो स्टेप का ये हमें इतना अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट मिल चुका है। अब हम प्रिपेयर करेंगे थर्ड स्टेप। ये हमने हमेशा सुबह लगानी है क्रीम, और अगर आप रात को भी लगाना चाहते हैं तो अपने फेस वॉश करके ज़रूर अप्लाई करनी है इसको। वैसे ही फेस पर नहीं अप्लाई करना, आपने ज़रूर पहले फेस को पहले क्लीन करना है, उसके बाद ये क्रीम अप्लाई करनी है। तो क्रीम बनाने के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, ये एलोवेरा का जेल है, ये मैंने नेचुरली लिया है, मैंने कोई भी केमिकल वाला यूज़ नहीं किया, ये मैंने नेचुरली पौधे से निकाला था, इसको मैंने डाल दिया था इस तरीके से। ये आप देख सकते हैं, क्योंकि ये जो केमिकल वाला एलोवेरा जेल होता है वो कभी भी इतना थिक नहीं होता। तो आपने इसको नेचुरली लेना है, इसकी कोई स्मेल वगैरह नहीं होती। आपने इसको कैसे एक्सट्रैक्ट करना है, जब आप इसको पौधे से काटेंगे तो आपने इसके जहाँ से आप काटेंगे आपने उसको पानी में डाल के रखना है ताकि उसका सारा जो ग्रीन वाटर है वो सारा निकल जाए, जितना भी जहरीला पानी है वो निकल जाए और आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल मिल जाए। तो आप ये देखना कि हमारे पास ये कितना इफेक्टिव है, कभी आपको बाज़ार वाला ऐसा नहीं मिलेगा। ये इस तरीके का जेल होता है, ये देखें प्योर ग्रीन कलर का। जो हमारे पास बाज़ार का होता है वो थोड़ा थोड़ा वाइट स्टोन में होता है, तो वो हमारी स्किन के लिए ज़रा अच्छा नहीं है। तो हम नेचुरल की तरफ जाएंगे क्योंकि हम नेचुरल home remedies को ही प्रेफर करते हैं। इसके बाद आपने नेचुरल एलोवेरा का जेल लेना है। एलोवेरा का जेल लेने के बाद आपने क्या करना है जी, इसमें ऐड करना है राइस वाटर। ये हमारे पास राइस वाटर है, आपने इस तरीके से राइस वाटर लेना है, इसमें ऐड कर लेना है और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये एक क्रीम की फॉर्म में आ जाए और ये आपको इंस्टेंट रिजल्ट दें। इस तरीके से आपने इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स एंड मैच कर लेना है ताकि आपके पास एक अच्छी सी क्रीम रेडी हो सके। इस तरीके से आप ये देख सकते हैं कि हमने कैसे नेचुरल एलोवेरा का और राइस वाटर की जो है वो क्रीम रेडी कर ली है। इसके अलावा आपने क्या करना है, इसको अप्लाई करना है अपने फेस पर, अपने हाथों पर और अपने पाँव पर इस तरीके से, ताकि आपकी जितनी भी स्किन है वो बहुत ही प्रिपेयर हो जाए और आपको एक शाइनी सा इफेक्ट मिले और आपके हाथ जो है वो बहुत ही स्मूथ हो जाएं। इस तरीके से आपने इस क्रीम को रात को या दिन को अपने हाथों पाँव पर और अपने फेस पर अप्लाई करना है और विद इन सेवन डेज़ आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा इस चीज़ का। तो आपने इस रेमेडी को ज़रूर फॉलो करना है और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में आके बताना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सबसे पहले लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.